कुछ ना कुछ तो इसके पीछे है, दाल में कुछ तो काला है।
आगे के इन्वेस्टिगेशन के लिए इस केस को CBI के पास देने का रेलवे बोर्ड की तरफ से रिकमेंडेशन किया जा रहा है।
अब तक हम सबको ये पता चल गया ओडिशा ट्रेन हादसा की जांच CBI करेगी। अब सवाल ये उठ रही है कि CBI जांच क्यों, CBI को क्यों बुलाया जा रहा है, CBI करते क्या है? CBI कोई क्रिमिनल केस है तो CBI उसकी जांच करती है। तो सवाल ये है कि क्या इसमें कोई क्रिमिनल एंगल है? CBI ये जांच करेगी। सबसे पहले एक बार ये जानने का कोशिश करते हैं कि क्यों CBI को बुलाया जा रहा है। तो पीछे मुड़ के ये देखते हैं कि दो जून ओडिशा में बालासोर के पास जो बहानगा बाजार स्टेशन में ये हादसा हुई है, वहां पे उस दिन क्या हुआ था। वहां पे उस दिन ये हुआ था कि एक अप मेन लाइन होता है, एक डाउन मेन लाइन होता है। वो अप मेन लाइन से बालासोर के बालासोर से छूट करके एक मालगाड़ी जो गुड्स ट्रेन बोलते हैं हम, वो गुड्स ट्रेन भद्रक के ओर चल रही थी और वो अप मेन लाइन पर ही थी। तो पीछे पीछे आ रही थी coromandel express. तो coromandel express एक सुपर फास्ट ट्रेन है, तो उसको पहले जाने का मौका दिया जाता है। तो क्या किया गया, ये गुड्स ट्रेन जो है, ये गुड्स ट्रेन को ये बहानगा बाजार स्टेशन में खड़ी कर दी गई। कैसे खड़ी कर दी गई? ये थी आप मेन लाइन में, ये आप मेन लाइन से ये गुड्स ट्रेन को डाइवर्ट करके जो आप लूप लाइन है वो लाइव लूप आप लूप लाइन में घुसा दिया और वहां पे उसको स्टेशनरी कर दिया और ये बताया गया भाई पहले coromandel express को जा, जाने दो, उसके बाद आपको फिर जाने का मौका दिया जाएगा। और क्या किया, उसके बाद coromandel express को ग्रीन सिग्नल मिल गया। coromandel express के जो दो लोको पायलट है उन्होंने देखा कि सिग्नल आगे ग्रीन है तो वो ट्रेन चला दिया और तेज रफ्तार से उन्होंने ट्रेन चलाया। करीब करीब एक सौ अट्ठाईस किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार में वो ट्रेन चल रही थी। तो क्या हुआ, ये क्या होने का क्या था, होना ये था कि coromandel express बिना रुके हुए वो जो बहानगा बाजार स्टेशन है वो बहानगा बाजार स्टेशन को पार करके आगे निकल जाएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था। वो एक फेसिंग पॉइंट जो है, जिस फेसिंग पॉइंट से वो गुड्स ट्रेन को डाइवर्ट करके लूप लाइन में घुसा के स्टेशनरी करके रखा था, coromandel express भी आ करके वही सेम पॉइंट से फिर बाएं घूम के डाइवर्ट डाइवर्शन लेके वही लूप लाइन में घुस गया और जा करके एकदम वो गुड्स ट्रेन के पीछे टकराई।
जो इंडिपेंडेंट बॉडी है कमिश्नर रेल सेफ्टी, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन किया है। मेरा इस वक्त कमेंट करना ठीक नहीं होगा। Let the inquiry report come out, but the cause of the accident has been identified and the people responsible have been identified.
कि प्रिलिमिनरी फाइंडिंग से ऐसा लगता है कि सिग्नलिंग में कोई कोई परेशानी पाई गई, लेकिन वो भी प्रिलिमिनरी जानकारी है। हमारे जो कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी हैं उन्हों, उनकी जांच चल रही है, इसलिए उनकी जांच कंप्लीट हुए बिना हम लोग कुछ भी नहीं आ, शेयर कर सकते हैं अभी डिटेल में, क्योंकि जो भी हम कहेंगे अगर वो गलत हो गया तो फिर वो ठीक नहीं होगा।
तो जानकार लोगों का ये कहना है भाई ये तो बिल्कुल नामुमकिन है, ये तो होना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि जो सिग्नलिंग सिस्टम है वो सिग्नलिंग सिस्टम इतना ज़बरदस्त है, इतना वो भरोसेमंद है, उसमें इस टाइप की हादसे होने का कोई संभावना है ही नहीं, तो फिर कैसे हो गया? तो ये जानकार लोगों की ये कहना है कि भाई ये तब संभव है अगर ये सिग्नलिंग सिस्टम के साथ किसी ने जानबूझ के छेड़छाड़ कुछ किया हो तो। तो पहले ये समझते हैं कि क्यों ये सिग्नलिंग सिस्टम जो है ये इतना जबरदस्त है, इतना भरोसेमंद क्यों है, ये पहले समझते हैं। ये सिग्नलिंग सिस्टम जो है, बहानगा बाजार स्टेशन में जो सिग्नलिंग सिस्टम है, ये सिग्नलिंग सिस्टम को हम ये बोलते हैं कि electronic interlocking system, E I system बोलते हैं। क्या है ये इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम? ये बिल्कुल एक computer logics and algorithm based system है, जिसमें क्या होता है, जिसमें ये होता है कि वो स्टेशन में प्लेटफॉर्म कितने हैं, लाइनें कितने हैं, सिग्नल्स कितने हैं, पॉइंट्स कितने हैं, उसके हिसाब से ये लॉजिक को बनाते हैं जो कंप्यूटर एक्सपर्ट्स हैं। वो लॉजिक एक बार बन जाती है तो उसके बाद ये जो सारे मशीनरीज जिस रूम में स्टेशन के अंदर रखा जाता है उस रूम को बोलते हैं रिले रूम। वो रिले रूम एकदम बिल्कुल बंद किया जाता है और उसमें आ, आ, ताला लगाया जाता है। और वो जो ताला है वो स्पेशल ताला होता है और उसका चाबी केवल एक आदमी के पास नहीं होता है, डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के पास वो चाबीज होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि कोई अगर चाहे कि हम जाते हैं और वो आ, रिले रूम को खोलते हैं और सिस्टम के साथ छेड़छाड़ करके आराम से आ जाते हैं, तो इतना संभव, इतना आसान वाली बात ये है ही नहीं। तो शक अभी इस बात पर है क्योंकि स्टेशन मैनेजर जो है, स्टेशन सुपरिंटेंडेंट जो है, जिन लोगों का काम क्या है, जिन लोगों का काम ट्रेन चलाना है, एकदम स्मूथली ट्रेन ऑपरेशन हो जाए ये निश्चित करना इन लोगों का काम है। ये लोग करते क्या है, ये लोग स्टेशन में बैठ के एक रूम होते हैं जिसको हम बोलते हैं पैनल रूम। वो पैनल रूम में क्या होता है, वो पैनल रूम में एक पैनल बोर्ड होती है, सामने एक डिस्प्ले होती है और वो पैनल रूम में, वो पैनल बोर्ड में सारे बटन्स रहते हैं। तो ये स्टेशन मैनेजर हो या स्टेशन सुपरिंटेंडेंट हो, वो जिस ट्रेन को स्टेशन के अंदर लेना है, बाहर करना है, रोकना है, ये जो है एक कमांड उन लोग दे देते हैं। कैसे कमांड देते हैं? वो पैनल बोर्ड का बटन दबा के ये पैनल ये कमांड दे देते हैं। तो वो एक बार वो बटन दबा देते हैं तो ये जो सिस्टम है computer based logic, computer logic based, software logic based जो सिस्टम है, ये सिस्टम वो एक्टिवेटेड हो जाते हैं और उसके हिसाब से वो सिग्नल को सेट करते हैं, पॉइंट को सेट करते हैं। तो जानकार लोगों का ये कहना है कि ये स्टेशन मास्टर जो है, असिस्टेंट स्टेशन मास्टर जो है, सुपरिंटेंडेंट जो है, इन लोगों का आ, काम ही नहीं है, क्योंकि इन लोगों का कोई एक्सेस ही नहीं है वो रिले रूम में। वो लोग अगर चाहे भी तो छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। वो छेड़छाड़ वो लोग कर सकते हैं जिन लोगों को इस कंप्यूटर लॉजिक बेस्ड सिस्टम के सिस्टम की जानकारी है। तो इसीलिए ये माना जा रहा है, लोगों का ये कहना है, जानकार लोगों का ये कहना है कि ये हो सकता है, ये तब हो सकता है जिस टाइप की हादसा हुई है तब हो सकता है अगर किसी ने छेड़छाड़ किया होगा तो। क्यों ये लोग बोल रहे हैं? इन लोगों का ये कहना है कि ये लॉजिक कैसे काम करते हैं। हम पहले क्या जाने, हम पहले ये जाने कि गुड्स ट्रेन आकर के लूप लाइन में खड़ी हो गई है, तो पीछे वाला जो पॉइंट है, जिस पॉइंट से इसको ऐसा डाइवर्ट करके ऐसा घुमा दिया, वो पॉइंट तब क्या होता है, वो पॉइंट को ये स्टेशन मास्टर लोग फिर वो बटन दबाते हैं और वो पॉइंट को बंद कर देते हैं। बंद करने का मतलब क्या हो गया? बंद करने का मतलब ये हो गया, पीछे से अगर कोई ट्रेन आती है, वो ट्रेन कभी भी वो लूप लाइन में घुस नहीं सकती है। लेकिन हुआ तो वैसा ही है, क्योंकि लॉजिक ये भी बोलते हैं, अगर मान लीजिए किसी से गलती हो गई है, आदमी से गलती होती है, स्टेशन मैनेजर और स्टेशन सुपरिंटेंडेंट अगर भूल गया हो, हाँ भाई वो गुड्स ट्रेन को हम लोगों ने तो लूप लाइन में घुसा दिया, अभी पीछे का जो पॉइंट है उसको बंद करना है, बंद करने में वो गलती हो गई है, भूल गए हैं, तो फिर क्या होगा? ये इतना ही जबरदस्त ऑटोमेटिक ऑटोमेटेड सिग्नलिंग सिस्टम है, तो पीछे वाले जो सिग्नल्स होंगे, जितने सिग्नल्स होंगे वो सारे सिग्नल्स लाल होंगे, लेकिन लाल तो नहीं थी, सिग्नल जो है वो तो आ, आ, हरी थी, तो हरी झंडा मिल गया, ट्रेन आ गई और आकर के टकरा गई। तो इसीलिए जानकार लोग बोल रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो हुआ होगा भैया, कुछ ना कुछ तो इसके पीछे है, दाल में कुछ तो काला है।
जिस सिचुएशन में ये दुर्घटना हुई है, जिस सिचुएशन में ये दुर्घटना हुई है और जो परिस्थितियां हैं, उन सबको ध्यान में रखते हुए जो कुछ अब तक का एडमिनिस्ट्रेटिव इंफॉर्मेशन मिली है, उस सबको ध्यान में रखते हुए आगे की इंक्वायरी के लिए, आगे के इन्वेस्टिगेशन के लिए आगे के इन्वेस्टिगेशन के लिए इस केस को, इस पूरे मामले को CBI के पास देने का रेलवे बोर्ड की तरफ से रिकमेंडेशन किया जा रहा है।
तो ये ऐसी जांच अभी होगी, CBI ऐसी जांच करेगी कि ये दाल में काला क्या है, कुछ है कि अगर है तो क्यों है, किसने किया, अगर किसी ने किया है तो कारण क्या है, क्या मोटिव था, क्यों ये किया गया, ये सारे चीजें अब ये माना जाता है कि CBI की जो जांच है वो जांच में धीरे धीरे निकल के सामने आएगा।